Welcome students, आज हम लोग mathematics के एक बहुत important chapter statistics करने जा रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले statistics क्या है यह जानना है, statistics है क्या, तुम्हारे पास अगर बहुत सारा information है, उन information में से, सही तरीके का कोई एक guess करना, कि कोई एक नतीजे पर पहुंचना, ठीक है, वो information लेकि नतीजे पर पहुंचन कि क्या हो सकता है, वो है statistics, मतलब क्या है, मैं practical example बोलती हूँ, तुम लोगों के, practical example है, कि suppose census record जो होता है, न, census से तो क्या करते है, कि हर, suppose एक area में, कोई भी एक word में, hundred families है, तो census के लोग आके क्या करता है, वो hundred family में जाके, सबका information लेता है, कि हर family में कितना male candidate है, कितना female candidate है कितना candidate educated है, कितना तक पढ़ाय किया है, कितना candidate educated नहीं है, कौन सा, कौन job करता है, कौन jobless है, यह सब hundred families का record यह लोग collect करके ले जाते हैं, अपने office में, यह जो collect करके ले जाता है, collection करता है, practical field से, इसको बोले जाते है, raw data, अब यह data लेके यह लोग क्या करता है, data लेके यह एक नतीजे पर पहुँछने के लिए डेटा काले करते हैं, इसकी प्लिदिदे कई निकलता है, तो ज्याह्दा से जादा है कि लगे लोगे क्या पर्टेज जादा है, तो वहार्ण कि बूलता है? अगर लड़ की लोग कम educated है तो वहाँ पर देखेगा कि suppose education में वो लोग देखता है कि कौन ज्यादा ये hundred families में overall क्यों ज्यादा पड़ता है कौन कम तो यहां पर statistics एक एक्जम पर लेकर और एक एक्जम में देखाएं सबस्तुम लोगे class में 40 students है तो 40 students में से तो marks 50 marks के exam हुआ है मतलब 40 students का तो हर किसी का कोई ना कोई marks मिला है ठीक है कुछ ना कुछ marks मिला है अगर मैं बूलू कि 30 marks किसको किसको मिला है तुम लोग क्या करोगे हाथ उठाओगे कि मुझे 30 marks मिला है मैं वहाँ पर mark counting करूंगी 30 इतने लोग को मिला है अब अगर हमको देखना है कि average percentage मतलब 40 से 50 के अंदर कितना है तो फिर हमको पहले गिंती करना पड़ेगा किसको किसको 40 से 50 है तो यह जब गिंती करने के बाद यह जो एक नेतिजे पर हम लोग पहुंचते हैं कि अच्छा स्टूडेंट्स है या बुरा स्टूडेंट्स है structure mediocre students है तो यह सब है statistics के काम तो कम करने से पहले हम लोगों को किसे यह कांटिंग किये है ठीक है कैसे counting करने से short time है हम लोग जादा counting कर सकते हैं तो उसको देखने के लिए हम लोग आज देखेंगे की कैसे कर सकते हैं सब्सक्राइब एक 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 जामपल है तो draw data मतलब जो practical field में हम लोगों को मिलता है ठीक है तो यह जो लिख लिए है सब का अलग से तो यह है थार्टी स्टुडेंट्स को इंडिविजुल रेकॉर्ड इंडिविजुल याद रखना इंडिविजुल मतलब एक-एक का मार्क समय नहीं यहां पर लिखे अगर मुझे पूछना है कोई अगर हमसे पूछे कि मैं 40 कितने को मिला तो हमको क्या करना है यहां पर देखना है कि 40 कितने को मिला है एक को मिला और और 40 है ही नहीं, 40 एक को ही मिला, 35 कितने को मिला है 35 देखो, एक को मिला, दो को मिला, तिन को मिला एसे करके हम धून के बोलना पड़ेगा ठीक है तो बैतर है कि हम लूग क्या करें एक टेबिल बना जिसे हम लोग ये record देख के ही एख जट से हम लोग बोल पाएंगी कि किसको कितना number मिला ठीक है तो marks कितना का है 50 के हैं तो 50 से ज्यादा marks नहीं होगा ना तो यहां पे हम लोग 1 से 50 तक ही लिख सकते थे पर 1 से 50 तक क्यों नहीं लिखेंगे क्योंग यहां पे तो ऐसे भी है कि कुछ एक marks है जो किसी को नहीं मिला तो वो लिखे क्या फायदा वो तो 0 students आएका तो जो जो marks है वो ही लिखेंगे ठीक है तो जिस तरीके से collect करेंगे तो उसको क्या बोलता है कितने students का क्या marks मिला है उसको जो टेबिल हम लोग बनाते है उस टेबिल को बोले जाते है frequency distribution table frequency distribution मतलब जिस basis के लिए जिसके लिए हम लोग data collect करते हैं तो किसको कितना data मिला वो गुंति करना है frequency तो यहां पर क्या है marks है तो हर marks को कितने students को कितना marks मिला तो number of students है frequency frequency मतलब कितना करके कितने students को क्या marks मिला marks frequency नहीं है क्योंकि marks के basis पर हम लोग students को count करते हैं ठीक है marks है data raw data जो जिसका किसको कितना है वो हम लोग count करते हैं तो वो होता है हम लोग को frequency distribution table तो frequency distribution table हम लोग को निंज जेनरल tally marks से किये जाते है इक यहांपे काटो के और एक एक यहांपे है यहां पे डाग दोहें एक टेली मार्स में 1 दाख दोगे, 1 14, 1 दाख, फिर और 14 है कि नहीं देखो, यह देखो, 2 14, 2 दाख, और 14, 14, 14, 14, यह देखो, 3 14, 3 दाख, मतलब जितना 14 है, उतना 1-1 काट होगे, 14 की एगेंस्ट में, यहां पर लाइन कीजोगे, ठीक है, तो 3, 3 हो गया, तो मतलब 14 में, टेली म तर यहां पर देखो मैंने आल टीन दे दिया है तो तीन मतलब तीन दाख मतलब फ्रीक्वेंच से भी तीन है मतलब तीनों को 14 मांक्स मिला ठीक है तो यह 14 को होगे फिर क्या आये फिर 14 के बाद 25 तो 25 लिख लिए मार्स में 25 को काटा तो एक के लिए एक दा और 25 दूसरा दोदा और तीष्णा तींदा और क्या है चार चारदा और तेखो और 25 नहीं है तो 25 कितना ताह여 है चारदा तो हैं पर 4 लिखे ठीक है अब 18 देखो 13 निम्बर कितना है 16 ठीक है जितना जितना यहां पर है वही number हम लोग लिखेंगे, जो नहीं है वो लें लिखेंगे, क्योंकि marks है, 50 में exam हुआ है, तो 50 में कुछ भी marks हो सकते हैं, पर जो नहीं मिला किसी को, वो marks हम लोग table में नहीं लिखेंगे, जो यहाँ पर है, वो ही लिखेंगे, फिर आता है 18, तो 18 से start करो, 18 स्टार्ट हुआ, तो 18 से start करोगे, एक marks आया, दो, दो marks, तीन, तीन दाग, यहाँ पर 18 है, चारदग, यहाँ पर 18 है, पांच दाग, पांच दाग मतलब जब भी पांच दाग हो जहें, हम लोग यहाँ से खीच देंगे, यह है पांच, मतलब पांच का एक ग्रूप हो गया, ठीक है, एक डाग दाग कीचेंगे, चारो को कटके, मतलब पांच का एक ग्रूप हो गया, अब तो नहीं है, और फिर से एक 18 यहाँ पर रहता, तो फिर हम लोग क्या लिखते हैं, उसके बाद लिखेंगे, मतलब यहाँ पे 5 दाग और वो हो जाता, 6 दाग पर यहाँ पर तो 6 है, नहीं, तो यहाँ पर 5 ही है, तो यहाँ पर इसका फ्रिक्वेंसी 5, ठीक है, अब देखो 30 वाला देखो 30 इसके आगे क्या है 30 30 में कितना है देखो 7 है ठीक है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 है 7 तो 7 मतलब 5 के लिए 4, 5 कीजेंगे और बाकी 2 extra तो 7 frequency ठीक है तो इस तरीके से हम लोग जीतना marks मिला उतना marks का एक table बना के उसका टेली marks बना के उसका frequency बनाएंगे इसका जैसे कि individual value लेके बना रहे हैं इसको हम लोग discrete value बोलते हैं मतलब without group कोई grouping नहीं जीतना marks है उतना उतना marks लेके individually सब marks को लिखेंगे ठीक है 50 देखो बीच में तो बहुत सारे marks हो सकते हैं वह सब नहीं लिखेंगे जो होका वह लिखेंगे ठीक है तो इस तरीके से frequency distribution table बना जाता है आप next देखेंगे कि frequency distribution table with group with group मतलब यहां पर देखो कितना group हुआ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 मतलब 9 marks के लिए हम लोग को यह table बनाना पड़ा ठीक है पर अगर 50 तो है अगर सब को कुछ ना कुछ marks मिले तो यह table तो और भी बड़ा हो जाएगा सबस्किसी को 24 मिला किसी को 36 मिला किसी को 16 मिला तो ऐसे ऐसे करके तो यह table और भी भला हो जाएगा मतलब without group individual value अगर लेकर हम लोग frequency distribution table बनाते है तो वह बहुत बड़ा हो जाता है इसलिए without group frequency distribution table बनाते हैं वह विद ग्रूप बनाते हैं with group देखें तो इध ग्रूप मतलब एक grouping करते हैं ठीक है इसको हम लोग class interval बोले जाते हैं तो है क्किब से टेंटि अंदर स्टोडेंट्स है यहां पे उसका यहां पे त्टेट से आप वहां पे यहां पर देश्ट को यहां पर देंगे, एक एक कर पूरा ग्रूप के आंदर, 20 से 30 यहां पर यहां पर देंगे, 30 से 40 यहां पर ऐसे कर के देंगे, यह मतलब यह group है, group मतलब इसके औंदर जीतना है, पर एक बात का धियान रहे है, यहां पर देखो इसका upper frequency इसका lower frequency same है तो 10 तो 2 जगह पर है जो पहले class में भी है उसके नीचे वाला class में तो 10 को हम कहा पर लेंगे सबसक्रों कर 10 marks मिले, उसको कहा पर लेंगे उसको नीचे वाला class में लेंगे मतलब जिसका lower limit है हमेशन lower limit को लेकर काम करना है तो अगर लिमीत यंदS Wijla otei है तो अपर लिमीट को छोड़ देता है यह हम बाद में देखेंगे क्यों छोड़ता है उसको छोड़ देता है ठीक है मतलब 10 से 0 से 10 हकर होगा तो यहां पे कितना का देखेंगे यहां पे देखेंगे 0 से 9 कितने students को मिला 10 से 20 मतलब यहां पर देखेंगे 10 से 19 कितने students को वो marks मिला 20 से 30 मतलब 20 से 29 कितने students को मिला ठीक है अब देखो यहां पर 0 से 10 यहां पर देखो कोई 0 से trend तो है तो नहीं इसलिए 0 से 10 मतलब frequency 0 ठीक है अब देखो 10 से 20 तो 10 से 20 मतलब 20 मतलब 19 10 से 19 देखो 14 आएगा 14 में कितना है 3 यहां पर देखो 3 telemarks देना 14 के लिए बाकी 18 18 भी इस group में आता है 18 में कितना है यहां पर count देखो 5 5 मतलब 1 चार्ट हो गया अच्छा यहां पर ऐसे नहीं इस तरीके से दो तो आसन होगा 14 में कितना है 3 18 में कितना है 5 टोटल कितना है 8 और 15 एक कितना है 9 तो कैसे दोगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ऐसे दोगे ठीक है तो 10 से 19 10 से 19 में 14 आता है तो इस तरीके से भी दे सकते हो या फिर इस तरीके से दोनों से भी दे सकते हो तो 14 मतलब 3 मतलब 3 मार्क्स दे दो 14 के लिए फिर आता है 25 25 देखो इस ग्रूप में नहीं आएगा यहां पर 19 दक आएगा फिर आता है 18 18 कितना है 5 है 5 मतलब 1 2 3 4 5 ऐसे नहीं लिखो के एक देने से ही तो यहां पर क्या होता है 1 2 3 4 5 ठीक है इसलिए मैं बोली थी कि आप पहले सब को काउंट कर लो करके ऐसे टेली मर्क देना फिर है 15 मतलब 1 यहां पर क्यूंकि हमेशा 5 होने में इसको काटना है ठीक है अब आता है इसको छोड़ो 20 से 30 मतलब 21 तो 25 कितना है 4 29 तक आएगा और कितना है और नहीं है तो 4 यह देखो 4 आगया फिर 30 से 39 देखो 30 से 39 कितना है 30 से मतलब यहां पर 7 35 3 मतलब 10 कितना तक है 39 तक और नहीं है ठीक है तो 7 प्लस 3 10 10 मतलब कितना आएगा कैसे करोगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ठीक है यह देखो 10 टेली मार्क तो फ्रिक्वेंसी कितना हुआ 10 10 अब 40 से 50 50 मतलब 49 तो कितना आता है 42 यह वाला आएगा 3 40 1 4 45 3 7 तो 7 मतलब कैसे लिखोगे एक दो तीन चार पांच छे साथ ठीक है तो ग्रूप करना मतलब हम लोग को देखो टेबिल बहुत छोटा हो जाता है तो एक ग्रूप में यहाँ पे जैसे हम लोग यहाँ पे इंडिविजुली सब में देख रहे है तो यहाँ पे जब लोग हम लोग ग्रूप कर देते हैं तो टेबिल छोटा हो जाता है और उसको देखे फ्रिक्वेंसी हम लोग वैसे टेली मर्क बनाके काउंट कर देंगे पर ये बात नहीं है अगर with group तुम लोगो को table बनाना परे तो फिर तुम लोग क्या करोगे सिर्फ ये वाला table बनाओगे ये table बनाने की जरूरत नहीं है सपस्थ तुम लोगो को तब क्या होगा कि ये marks दिया रहेगा और बोलेगा कि create frequency distribution table with group group दिया रहेगा कि क्या क्या group है तो फिर तुम लोग सिर्फ ये वाला table बनाओगे ठीक है इसको बनाने की जरूरत नहीं है आप आता है class limit ये जो class interval हम लोग बनाए ये जो class interval बनाए उसको class limit इसको नीचे वाले को क्या बूले जाता है lower limit उपर वालों को upper limit ठीक है ये देखो class limit नीचे वाला जो value होता है वह lower limit होता है उपर वाला upper limit class mark होता है दोनो class का average दोनो class का average मतलब lower limit plus upper limit divided by 2 ठीक है एक class का lower limit and upper limit का average होता है class mark याद रगना class mark मतलब mid value of the class interval फिर आता है class boundary class boundary important है देखो class boundary क्या है class boundary है यहाँ पे देखो सबसे class limit हम लोगों का ऐसे दिया हुआ है ठीक है यहाँ पे देखो 44, 48, 49, 53, 54, 58 मतलब इसका upper limit और इसका lower limit सेम नहीं है ठीक है अगर सेम होता है मैंने पहले ही कहा तुम लोगों को कि अगर upper limit और lower limit पिछले class का upper limit और अगले class का lower limit अगर सेम होता है तो फिर हम लोग क्या करेंगे कि upper limit को नहीं लेके उसके आगे वाला value तक लेंगे यहाँ पे यह देखो यह वाला class में यहाँ पे देखो 44, 49, 49, 54 मतलब upper limit और lower limit सेम है तो इस class interval में हम लोग कौन सा value लेंगे 44 से 48 तक है इस class interval में 49 से 59 तक है 49 से 54 तक है तो 54 ना लेके क्या करेंगे 49 से 53 तक ठीक है इस तरीके से तो यह जो अपर लिमिट लिमिट हम लोग लेते हैं तो यहाँ पे अगर सेम होता है तो फिर इसको अपर लिमिट को छोड़ देते है पर अगर सेम नहीं होता है तो फिर उसको हम लोग class boundary में convert करना परता है ठीक है पहले इसको देखो कि अगर दोनों value class में अगर included करते हैं उसको inclusive class बोले जाते है inclusive class मतलब तुम लोग उस class के अंदर जो भी value लोगे upper limit से lower limit तक value लोगे और exclusive class मतलब यह class जिसका upper limit और lower limit सेम होता है और जब value लेना है upper limit value को छोड़ के लेना होता है मतलब 49 यह आप ठीक है मतलब frequency जब करोगे तुम लोग देखोगे ना count करोगे कि है के नहीं तो 49 को छोड़ के करोगे अगर upper limit lower limit मैं फीर से बोल रही हूं अगर upper limit lower limit अलग है तो दोनों का 44 से 48 तक counting होगा मतलब देखोगे कि 48 से 44 से 48 तक कितनों को मिला वह यह frequency और अगर सेम है upper limit lower limit तो क्य जैसे यहां पर upper limit दोनों लिमीट दोनों included है उसको inclusive class बोले जाते हैं और जहां पर दोनों included नहीं है उसको उसको exclusive class बोले जाते हैं ठीक है अब जहां पर inclusive class हो यह continuous class नहीं है continuous class नहीं है मतलब अगर हम लोग यहां पर graph बनाए तो 44, 45, 46, 47, 48, 49 ऐसे है तो इसलिए हम लोग जब drawing करेंगे मतलब graph draw करेंगे तो उसके लिए हम लोगों को इस तरीके से class interval को continuous class बनाना है मतलब inclusive class को exclusive class बनाना परता है आपर लिमिट लोग लिमीट से करना परता है तो कैसे सेम करोगे ध्यान से देखो सेम करने के लिए लोवार लिमिट से 0.5 माइनस करना पड़ता है और आपर लिमिट से 0.5 प्लास करना पड़ता है तो 44 से 0.5 माइनस करें तो कितना होगा 43.5 और 48 से 0.5 प्लास करें तो 48.5 ठीक है फिन नीचे नीचे मतलब नीचे वाला इसको क्लास बाउंडरी बोले जाते हैं 49 से नीचे वाल लिमिट को क्या बोली कि 0.5 माइनस होगा तो यह क्या होगा 48.5 और उपर वे 53 क्या होगा 53.5 तो इस तरीके से 54 मतलब 53.5 58 मतलब 58.5 59 मतलब 58.5 63 मतलब 63.5 मतलब हमेशा lower class limit से 0.5 कम होगा और upper class limit से 0.5 ज्यादा होगा अगर ऐसा करोगे देखो यहाँ पर upper limit और lower limit सेम हो जाता है तो यह भी exclusive class बन गया ठीक है मतलब continuous class यह बहुत important है मतलब कोई भी class में अगर upper limit lower limit सेम नहीं होता है तो ऐसे 0.5 माइनस 0.5 class करके उसको exclusive class बनाना पड़ता है तो उसको बोले जाते है class boundary ठीक है अब है class length class length मतलब यह जो gap होता है ना 44 से 48 मतलब कितना value आएगा count करो 44, 45, 46, 47, 48 मतलब 5 value तुम लोग यहां पर रख सकते हो मतलब 5 marks का frequency यहां पर रख सकते हो ठीक है तो इसको बोले जाते है class length class length मतलब difference between upper class limit and lower class limit ठीक है पर देखो यहां पर अगर inclusive class है inclusive class मतलब क्या है inclusive class में तो 48 included है पर exclusive class में 49 included नहीं है द्यान से समझो जहां पर continuous class है तो exclusive class मतलब अपर limit and lower limit सेम है रיח करीके से होगा तो एक class में क्या होगा तो यहां पर देखो अगर हम लोगए 44 45 46 47 48 49 तो 6 value आ जाते है पर 49 तो हम लोग नहीं लेते हैं तो फिर कितना होगा सिर्फ पांच ही value होगा तो class length 5 और यहां पर क्या होगा 44 45 46 47 48 तो इसका भी class length होगा पर यहां पर 48 included है यहां पर 49 included नहीं है ठीक है पर तो फिर देखो इसको class length बोले जाते हैं तो class length हम लोग जब बनाते हैं तो inclusive class में क्या होता है upper limit plus lower minus lower limit plus 1 मतब upper limit और lower limit को minus करके एक plus 1 आता है क्योंकि last वाल हम लोग को लेना है इसलिए plus 1 करते हैं और exclusive class मतलब अगर continuous class हो मतलब 49 upper or 49 lower हो तो फिर सिर्फ उसको minus करोगे तो class length आ जाता है ठीक है आप frequency distribution table frequency क्या है frequency हम लोगों ने क्या देखा यह frequency है जो class interval है उसमें कितनों को कितना value मिल रहा है ठीक है तो frequency को अगर हम लोग class करते हैं तो वो total number of students हो जाता है तो total number of students 30 students को मिला ना तो यहां पर जो marks है कितनों को किया marks मिला तो वो मिलके 30 students ही तो होना है ठीक है तो वो होता है frequency अब frequency density किसको बोले जाता है frequency density बता frequency divided by class size तो class size क्या होगा आप लिमिट माइनस लोड लिमिट वो class size है और frequency density frequency density मतले frequency देखो 1020 class का frequency density हम लोग देखते हैं देखो तो 1020 यह वाला इस class का frequency कितना है 9 ध्यान से समझो 1020 हर class का frequency density अलग होता है तो 1020 class का frequency 9 तो इसका frequency density क्या होगा देखो class का frequency 9 class size आए वहाँ पे 10 and 20 है तो class size क्या होगा 20 माइनस 10 मतलब 10 तो frequency density होगा 9 by 10 मतलब .9 ठीक है यहां पे इसका class size क्या है 10 है तो दस-दस करके है gapping यहां पे देखो 20 and 30 तो 20 and 30 का frequency कितना है 4 और इसका class size कितना है 10 तो frequency density कितना होगा 0.4 ठीक है किस class का इस class का frequency density 0.4 इस class का frequency density 30 40 frequency कितना है 10 और class size है 10 मतलब frequency density है 1 ठीक है तो इस तरीके से हम लोग frequency density निकालते हैं फिर रिलेटिव फ्रिक्वेंसी रिलेटिव फ्रिक्वेंसी है 30 तो relative density क्या होगा 10 20 का frequency कितना है 9 divided by 30 इस class का frequency density मतलब frequency divided by total frequency फिर 20 30 का देखो frequency कितना है 4 और frequency frequency divided by total frequency मतलब 30 मतलब 4 by 30 इस तरीके से हर class का हम लोग relative frequency निकाल सकते हैं आप होता है percentage frequency तो percentage frequency मतलब relative frequency into 100 यह है हम लोगों का percentage frequency ठीक है percentage frequency क्या होगा पहले relative frequency निकालोगे उसका 100 से multiply करने से आ जाता है percentage frequency ठीक है क्यों एक्यों सकते हैं